नमस्कार, मैं दीपाली आप सभी का स्वागत दीपाली एस्ट्रो में करती हूँ। देखते हैं आज का दिन यानी कि 12 मार्च 2024 कैसा जाने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं मेष राशि वालों के साथ। चलिए बात करते हैं मेष राशि वालों के लिए। मेष राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपको मैच्योरिटी के साथ सारी सिचुएशंस को एड्रेस करने की परिस्थिति है। साथ ही साथ आज के दिन आपका टॉलरेंस लेवल थोड़ा सा दाएं बाएं हो सकता है, तो अपने आप को थोड़ा सा स्थिर बनाते हुए सिचुएशंस का प्रॉपर आकलन करने के बाद ही कोई रिएक्शन या प्रतिक्रिया दीजिएगा। साथ ही साथ आज के दिन निजी संबंधों में कुछ ना कुछ टेंशन हो सकती है, तो शब्दों का प्रयोग भी सोच समझ के करने की ज़रूरत है। कॉन्फ्लिक्टिंग सिनेरियो अगर कार्यक्षेत्र में अराइज हो रहे हैं तो वहाँ पर उसका सोल्यूशन अग्रेशन के साथ नहीं, बातचीत के साथ निकालने की कोशिश करिए। बात करते हैं वृषभ राशि वालों के लिए। आपके लिए परिस्थितियां सामान्य रहेंगी वृषभ राशि वालों, खास उतार चढ़ाव चीज़ों में देखने को नहीं मिलेगा। पारिवारिक स्थिरता बनी रहेगी। माता और पिता या किसी वृद्धतम परिवार के सदस्य के स्वास्थ्य के प्रति थोड़े से चिंतित रह सकते हैं, लेकिन नेगेटिविटी को अगर आपको थोड़ा सा काउंटर करना है तो आज के दिन आपको जागरूक बनने की कोशिश करनी चाहिए, यानी कि टाइमली उनका डॉक्टरी निरीक्षण या परीक्षण करवाइए जिससे कि आप चिंता रहित हो पाएँ। साथ ही साथ आज के दिन कार्य क्षेत्र में कोई नवीनतम परिस्थिति क्रिएट हो सकती है जो आगे की तरफ आपको आत्मप्रेरित करके जा सकती है। बात करते हैं मिथुन राशि वालों के लिए। पारिवारिक स्थिरता मिथुन राशि वालों बनी रहेगी, मन आपका शांत रहेगा, विचारधाराएं प्रबल रहेंगी। माता पिता के प्रति थोड़ा सा आज के दिन सम्मानपूर्वक व्यवहार रखें। आज के दिन आपकी परिस्थितियां उनके आशीर्वाद से भी आगे बढ़ सकती है, इसमें कोई दो राय नहीं है। साथ ही साथ आज के दिन बहन या भाई से थोड़ा सा मनमुटाव हो सकता है, लेकिन ऑटोमेटिकली कुछ ही दिनों में ये परिस्थिति सॉर्ट आउट हो जाएगी। कहने का मतलब यह है कि आज के दिन छोटी छोटी बातों पे मन छोटा करने की ज़रूरत नहीं है। कार्य क्षेत्र में स्थिरता बनाने के लिए कुछ ना कुछ नया अगर आप इनिशिएटिव लेना चाहते हैं तो आज के दिन आपका महत्वपूर्ण माना जा सकता है। बात करते हैं कर्क राशि वालों के लिए। आपके लिए कर्क राशि वालों आज के दिन सिचुएशंस पॉजिटिव बनी रहेंगी, मन आपका भी आज के दिन शांत रहेगा, लेकिन आज के दिन जरूरत है अपने ऊपर काम करने की, खासतौर पे सेकंड हाफ के दौरान आपको इंट्रोस्पेक्टिव जोन में जाना चाहिए, परिस्थितियों का संपूर्ण तरीके से इन टोटलिटी आकलन करना चाहिए और समझना चाहिए कि आपकी कहाँ से कौन सी सिचुएशन नेगेटिव हो रही थी। अगर आप क्लैरिटी के साथ चलेंगे तो देखेंगे कि आपकी परिस्थितियां स्ट्रॉन्गेस्ट पेडेस्टियल पे जा रही हैं, क्योंकि आज के दिन आपको टैक्टफुली आगे प्रोसीड करने की ज़रूरत है। बात करते हैं सिंह राशि वालों के लिए। सिंह राशि वालों आज का दिन आपके लिए सामान्यता रहेगा, परिवार के साथ बिताया गया समय आपको रेजुविनेट करके जाएगा। लॉन्ग टर्म फाइनेंशियल प्लानिंग पे आप काम कर सकते हैं जो आपको और ज़्यादा प्रभावशाली बनाकर जा सकता है। पारिवारिक स्थिरता बनी रहेगी। परिवार के साथ आज के दिन समय बिताएंगे तो अपने आप को बेहतर तरीके से आगे आने वाले समय के लिए प्रिपेयर भी कर पाएंगे और कुछ लंबे समय के लिए स्ट्रैटेजीज बना पाएंगे जिसका अवलोकन आज के दिन आप कर सकते हैं। परिवार के किसी वृद्धतम सदस्य से आपको कोई ना कोई बहुमूल्य राय, दिशा, सूचना या संकेत आज के दिन मिल सकता है। बात करते हैं कन्या राशि वालों के लिए।
परिस्थितियां कन्या राशि वालों बिल्कुल ठीक रहेंगी। आज के दिन सामान्यतः परिस्थिति कार्यक्षेत्र में और पारिवारिक स्थिरता भी बनी रहेगी। जिस तरह से परिस्थितियां चल रही हैं वैसे ही चलती रहेंगी, कुछ खास उतार चढ़ाव चीज़ों में देखने को नहीं मिलेगा। साथ ही साथ आज के दिन आपको अपने ऊपर काम करने की ज़रूरत है। अपने आप को और ज़्यादा प्रभावशाली बनाएं, अपने ऊपर ध्यान दें और अपनी सिचुएशंस को और पॉजिटिव बनाने के लिए कुछ ना कुछ नया काम करने की ज़रूरत है। आप अपने लिए कुछ क्रिएटिव एक्यूमेन भी आज के दिन अपने जीवन में इसका आप आगमन कर सकते हैं। कुछ ना कुछ क्रिएटिविटी को अपनाइए, चाहे लाइफस्टाइल को इम्प्रूव करिए, मेडिटेशन करिए, योगा करिए, कुछ भी करिए पर करिए, जिससे आपके जीवन में चल रहा ऑनगोइंग स्ट्रेस को आप बैलेंस कर सकें। बात करते हैं तुला राशि वालों के लिए। तुला राशि वालों आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपके लिए और पॉजिटिव हो सकता है। अपने ऊपर आपको काम करने की ज़रूरत है। आज के दिन कार्यक्षेत्र में सामान्यतः परिस्थिति बनी रहेगी। At the end of the day आपको कोई महत्वपूर्ण सिचुएशन या अवसर मिल सकता है जो आपको आगे आने वाले समय के लिए प्रिपेयर करे। अपने आप को आपको और एनर्जेटिक बनाने की ज़रूरत है। कॉन्फिडेंस लेवल में इजाफा लेकर आइए, क्योंकि जो आप कर रहे हैं वो बिल्कुल ठीक कर रहे हैं, उसमें कुछ नया काम करने की ज़रूरत नहीं है। बस जहां पर आपकी कमी हो रही है वो ये कि मोमेंटम या कंसिस्टेंसी आपकी नहीं बन रही है, तो कार्य क्षेत्र में वहां पर आपको फोकस्ड अप्रोच लेकर आगे चलना चाहिए। बात करते हैं वृश्चिक राशि वालों के लिए। वृश्चिक राशि वालों आपके लिए परिस्थितियां बिल्कुल ठीक हैं, अनुकूल हैं। आप अपने लिए काम कर सकते हैं, अपने ऊपर काफ़ी ज़्यादा सिचुएशंस पे भी आप वर्क कर सकते हैं। आज के दिन आपको इनफ प्लेग्राउंड मिलेगा जहां पर आप अपने ऊपर भी काम कर सकते हैं, कार्यक्षेत्र में भी जो आपकी सिचुएशंस नेगेटिव हो रही थी उन एस्पेक्ट्स को भी आप टाइट कर सकते हैं, गैप्स को आइडेंटिफाई कर सकते हैं, अपने ऊपर काम कर सकते हैं, अपने परिवार की उन्नति के लिए कुछ ना कुछ नया आप एक विचार या कुछ एक विचारधारा या कुछ एक स्टेप या कुछ एक लाइफस्टाइल से संबंधित कुछ ना कुछ नई चीज़ परिवार के बीच में भी लेकर आ सकते हैं। कहने, कहने का मतलब ये है कि ओवरऑल आपकी सिचुएशंस आज के दिन पॉजिटिव होती हुई आपको दिखाई देंगी, चाहे वो फाइनेंशियली हो, प्रोफेशनली हो या फैमिली वाइज हो। बात करते हैं धनु राशि वालों के लिए। धनु राशि वालों कुछ ना कुछ आपके लिए आज के दिन मैजिकल सिचुएशन होने वाली है। कुछ ना कुछ आपको लगेगा कि पिछले विगत कई दिनों से जिस काम के प्रति आप समर्पित रहे थे, समर्पण आपका था, वहां पर कुछ ना कुछ डिलेज जो हो रहे थे वो मैजिकल तरीके से रिमूव होते हुए नजर आएंगे। अनएक्सपेक्टेड कहीं से कोई एक अच्छी राय आपको मिल सकती है या हेल्प मिल सकती है जो आपको आगे की ओर प्रस्थान करने में मदद कर सकती है या आपकी सिचुएशंस को और पॉजिटिव कर सकती है। साथ ही साथ परिवार का महत्वपूर्ण ये है कि परिवार की तरफ से आज के दिन आपको भरपूर सहयोग मिलेगा जो आपको आगे आने वाले समय के लिए बेहतर तरीके से प्रिपेयर करके जाएगा। नया काम भी आज के दिन आप सोच सकते हैं। मल्टीपल इनकम रिसोर्सेज पे भी आज के दिन काम करने का आपका विचार आ सकता है। बात करते हैं मकर राशि वालों के लिए।
मकर राशि वाले, you are doing absolutely fine. आज के दिन कुछ ज़्यादा इनिशिएटिव लेने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आपने पहले ही मोमेंटम बना लिया है। ज़रूरत यह है कि कंसिस्टेंसी के साथ आगे बढ़ते चलिए। आज के दिन सेकंड हाफ के दौरान थोड़ा सा मन आपका विचलित रह सकता है, परेशान रह सकते हैं। आज के दिन हो सकता है without no reason and rhyme आपका मन खराब हो, तो वहाँ पर आपको थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है कि वो क्या ट्रिगर है कि आज के दिन आपका मन खराब हो रहा है। उस एस्पेक्ट या उस तथ्य को पहचानिए और उस पर काम करिए। सेकेंड हाफ के दौरान आपको आज के दिन भरपूर टाइम मिलेगा उस पर काम करने के लिए। बात करते हैं कुंभ राशि वालों के लिए। कुछ ना कुछ क्रिएटिव आज के दिन अपने जीवन में उतार चढ़ाव लाने की कोशिश करिए। कुछ क्रिएटिविटी को आपको जन्म देना पड़ेगा या क्रिएटिव एस्पेक्ट्स को थोड़ा सा बढ़ाना पड़ेगा या कम करना पड़ेगा। कुछ एडजस्टमेंट करिए, क्रिएटिविटी के साथ आज के दिन प्ले करिए, जिससे कि आपका जीवन और ज़्यादा आज के दिन महत्वपूर्ण आपको लगे या उसमें कुछ लगे कि मैं पॉजिटिव कुछ कर रहा हूँ या कॉन्फिडेंस लेवल में इजाफा हो। अपने लिए थोड़ा सा व्यक्तिगत टाइम निकालिए, परिवार के साथ रहिए, पर्सनल रिलेशनशिप्स पे काम करिए, रिलैक्स्ड रहिए। सेकेंड हाफ के दौरान आपको रेस्टफुल सिचुएशन में जाने की ज़रूरत है क्योंकि विगत इतने दिनों से जो आप कंसिस्टेंसी के साथ काम कर रहे थे, now is the time that you should take some break. साथ ही साथ आज के दिन परिवार के साथ अगर आप ट्रैवलिंग भी प्लान कर रहे हैं तो वो आपका स्ट्रेस बैलेंस करके जाएगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। बात करते हैं मीन राशि वालों के लिए। You doing absolutely fine mean राशि वालों, कुछ नया आ, करने की कोशिश नहीं करनी है। समानता जैसी परिस्थिति चल रही है, चलती रहेगी। कार्य क्षेत्र में भी पॉजिटिविटी आपने अपने लिए बना ली है। मन आपका शांत है, विचारधाराएं आपकी प्रबल है। माता पिता के स्वास्थ्य के प्रति भी अब आपकी जो चिंताएं थी वो ऑलमोस्ट खत्म हो रही हैं। परिवार में स्थिरता बनी हुई है, रिलैक्स जोन में ऑटोमेटिकली चल रहे हैं। चीज़ें आपने अपने सहूलियत के हिसाब से प्लान करी हैं, स्ट्रैटेजीज भी आपकी परफेक्ट है। मेरे हिसाब से इसी तरह से चलते चलिए। जो आपका गोल है, अगर आप इसी कंसिस्टेंसी के साथ चलेंगे तो 15-20 दिन के अंदर अंदर, जिसकी शुरुआत आज से होती है, आपको पॉजिटिविटी देखने को मिलेगी। इसी के साथ मुझे आज्ञा दीजिए, मैं कल फिर हाजिर होंगी। नमस्कार।